Hello welcome guys welcome back to my channel Law Notes Academy. मैं हूँ advocate रश्मि वोहरा। आज मैं आपको advocates की dress code के बारे में पूरी डिटेल्स दे रही हूँ कि वकीलों की uniform court में कैसी होनी चाहिए। This is all about the dress code for advocates in various courts like district court, high court and supreme court. Her court की uniform अलग अलग होती है, उसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को जानकारी नहीं होती है और क्या क्या अलाउड है क्या क्या नहीं अलाउड है ये भी बता देती हूँ। क्योंकि देखिए एक केस आया था लॉयर में जिसने जिसमें uniform पूरी नहीं पहनी थी, तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने उसके रिफ्यूज़ कर दिया था उसको सुनने को, मैटर को, कि भाई आप पूरी uniform में नहीं हैं। तो ऐसे इंसिडेंट इंसिडेंट्स जो हैं हर तरह के कोर्ट्स में होते हैं। ख़ास तौर से हाई कोर्ट और supreme court के अंदर तो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस है इस चीज़ को लेकर, क्योंकि वहाँ पे लॉन्ग कोट जैसे आप देख रहे हैं गाउन वियर करना बहुत कंपलसरी होता है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट्स में। और dress code हर एक जगह की फिक्स हो रखी है। देखिए मेल जुडिशियल ऑफिसर की जो uniform है उसमें white shirt, white band neck में होना चाहिए, ब्लैक कोट होना चाहिए, ग्रे या वाइट ट्राउज़र होनी चाहिए, ठीक है। और ब्लैक ब्लैक पैंट भी कैरी कर सकते हैं इसमें। और जो फीमेल है जुडिशियल ऑफिसर यानी कि जुडिशियल ऑफिसर्स की uniform भी सेम ऐसी ही है, white shirt, pant and black coat full sleeves का। लेडीज़ के लिए साड़ी की जैसी है तो ब्लाउज़ पहन सकती हैं या वाइट शर्ट पहन सकती हैं, फुल और हाफ स्लीव्स पहन सकती हैं, साड़ी भी पहन सकती है ब्लैक एंड वाइट, और पैंट या सलवार लॉन्ग पैंट पहन सकती हैं, वाइट लॉन्ग कुर्ती पहन सकती हैं, जैसे कि आप इस video में पिक्चर में देख रहे हैं। Black kurti, black pant cotton की पहन सकते हैं, जीन्स अलाउड नहीं है, विद फुल स्लीव्स कोट है विंटर्स में एंड समर्स में आप जैसे वाइट शर्ट तो लेडीज़ के लिए लॉन्ग अलाउड है ही, ब्लैक या वाइट ट्राउज़र पहन सकते हैं, हाफ कोट भी पहन सकते हैं विदाउट स्लीव्स का कोट में। लेकिन जो बैंड आप वाइट नेक बैंड जो गले में देख रहे हैं तो ये कंपलसरी होता है कोर्ट रूम के अंदर, ये आप बाहर नहीं पहन सकते। इसकी इंस्ट्रक्शंस मैं आपको डिटेल्स अभी आगे दूंगी, क्योंकि कोर्ट के अंदर बैंड पहनना कंपलसरी है, ठीक है। बिना आप अगर कोर्ट रूम के अंदर नहीं है, जज के सामने नहीं है, तो आप सिंपल ड्रेस में अपनी रह सकते हैं, uniform में चैम्बर के अंदर या कोर्ट के अंदर रह, कहीं पे भी आ जा रहे हैं। लेकिन जब कोर्ट की हियरिंग है तो आपको ऐसा नेक का बैंड पहनना कंपलसरी है, पूरी uniform में होना कंपलसरी है। वाइट शर्ट, वाइट पैंट या ग्रे पैंट भी हो सकती है, ब्लैक पैंट भी पहन सकते हैं। लेडीज़ वाइट पूरा सूट पहन सकती हैं, पैंट शर्ट या वाइट साड़ी, ब्लैक साड़ी भी पहन सकती हैं, ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन की साड़ी भी पहन सकती हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर आपको कोट पहनना ज़रूरी है, लेकिन हाई कोर्ट और supreme court के अंदर फुल गाउन कंपलसरी है, ठीक है। ये आप देख रही हैं, मैं डिफरेंट डिफरेंट आपको एग्जाम्पल्स के तौर पे दिखा रही हूँ कि कोर्ट रूम के अंदर नेक बैंड जरूर होना चाहिए, फुल uniform होनी चाहिए, अदरवाइज जजेस जो हैं इस पे मना कर देते हैं हियरिंग सुनने के लिए भी। तो ये जो एक्ट आया था Advocates act 1961, इसके अंदर स्पेशली ये uniform के बारे में बताया गया है कि आपको क्या पहनना है। Black coat, white shirt and white band पहनना जरूरी है, ब्लैक या वाइट पैंट भी पहन सकते हैं।
और जो रूल्स बने हुए हैं इसके अंदर भी स्पेशली बताया है कि एडवोकेट्स को कोर्ट के अंदर supreme court या हाई कोर्ट में गाउन पहनना कंपलसरी है, बाकी के अंदर नहीं ज़रूरी, गाउन ज़रूरी नहीं है। बट इसमें यह भी कंपलसरी बताया गया है कि बैंड जो है आप गाउन और बैंड जो है आप बाहर पब्लिक में नहीं पहनेंगे अगर कोई काउंसिल की, bar council की कोई सेरेमनी नहीं है तो। ठीक है, तो ये था video जो सारा मैंने बताया। आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बने रहिए मेरे चैनल के साथ। Thank you so much.